अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आप पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री के सबसे खूबसूरत चार्मिंग हीरो के ड्रामे देखेंगे। जी हाँ, ये हीरो हैं Ahsan Khan, जिनकी आंखों की एक दुनिया दीवानी है। Ahsan Khan अदाकारी से ज़्यादा अपनी आंखों की खूबसूरती से ज़्यादा मशहूर हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर टेन, किस्सा मेहरबानों का। किस्सा मेहरबानों का एक रोमांटिक सीरियल था जिसमें Ahsan Khan ने मनफी रोल प्ले किया। इसका रोल एक खुदगर्ज शोहर का था जो कि दो शादियां करता है, लेकिन मकसद उसका दोनों बीवियों की जायदाद हड़पने का होता है। ये लेकिन कई सवाल छोड़कर तमाम हुआ। ड्रामे ने पैगाम दिया कि निकल जाओ मेरे घर से कहते हुए सोचें आपने इन बच्चों को पैदा किया है, ये घर उनका भी है। किस्सा मेहरबानों का में दिखाया गया है कि इंतकाम और अना की आग में दो ख़ानदान अपनी नस्लें तबाह कर देते हैं। ड्रामे में मैरिटल रेप दिखाया गया है। बताया गया कि जब वादे, दोस्तियां, कस्में, अनाएं ही निभानी हों तो औलाद का मुस्तकबिल नहीं देखा जाता। सो प्रोफेसर साहब का बेटा बाप के होते हुए दरबदर हो गया। बेटी मेहरू कभी उस घर में नहीं बस सकी जहां निकाह किया गया था। उसका शौहर एक नालायक और लालची इंसान था। दूसरी बीवी को भी उसने दौलत के एवज़ ही रखा हुआ था और मेहरू की जायदाद भी उड़ाने के चक्कर में था। एक अना एक ज़िद ने कितने लोगों की ज़िंदगियां तबाह कर दी, ये आपको ड्रामा देखकर मालूम होगा। नंबर नाइन, आंगन। ड्रामा सीरियल आंगन में Ahsan Khan ने एक यादगार रोल प्ले किया है। ड्रामे की कहानी खदीजा मस्तूर के नावल आंगन से ली गई है, ताहम डायलॉग्स मुस्तफ़ा रिजवी ने तहरीर किए हैं। इसकी प्रोडक्शन मोमिना दुरैद कर रही हैं। Ahsan Khan ने इस ड्रामे की कहानी के हवाले से इंकशाफ किया था कि ड्रामे की असली कहानी का मरकज़ अहद रज़ा और सजल अली की रोमानवी कहानी है, जबकि मेरे सीन्स कम हैं। शुरुआत के साथ में वो सोनिया हुसैन के साथ नजर आए, जबकि ड्रामे का फोकस रोमानवी कहानी पर था। ड्रामे में Ahsan Khan का डबल रोल है। दूसरे रोल में वो सोनिया और अपने किरदार का बेटा बनकर सामने आए। इस किरदार को हिरा मानी और मावरा हुसैन के साथ दिखाया गया। Ahsan Khan ने एक इंटरव्यू में कहा कि मैंने कभी एक ही ड्रामे में दो किरदार अदा नहीं किए। मेरे हिस्से के सीन्स वज़ीराबाद, गुजरांवाला और कराची में फिल्माए गए। ये खासे मुतासर कुन थे। कई नामवर ड्रामों में अपनी बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले Ahsan Khan ने एक ऐसे ड्रामे में काम करने की हामी क्यों दी जिसकी कहानी के मरकजी किरदार अहद रज़ा और सजल अली हैं। इस सवाल पर Ahsan Khan ने कहा कि मेरे लिए इस बात की कोई अहमियत नहीं होती कि मेरे किरदार के कितने सीन्स होंगे। मैं सिर्फ ऐसे किरदार और स्क्रिप्ट्स पर काम करना चाहता हूँ जो मुख्तलिफ हों। नंबर एट, शाहरुख की सालियाँ। ड्रामा सीरियल शाहरुख की सालियाँ में Ahsan Khan ने फ़नी रोल प्ले किया है। ये पहला ड्रामा नहीं जिसमें Ahsan Khan कॉमेडी का किरदार निभाने जा रहे हैं। अलबत्ता वो तवील अरसे बाद किसी कॉमेडी ड्रामे में नजर आएंगे, क्योंकि काफ़ी वक्त से वो सिर्फ संजीदा ड्रामों और किरदारों का हिस्सा बन रहे हैं।
ड्रामे की कहानी बहुत मज़ाहिया है। मैंने बहुत ज़्यादा कॉमेडी प्रोजेक्ट्स में काम नहीं किया, इसलिए मुझे बहुत कुछ सीखने को भी मिल रहा है। Ahsan Khan और रमशा खान के अलावा इस ड्रामे की कास्ट में जावेद शेख, हिना बयात, रेहान शेख, सबा फैसल और दीगर अदाकार शामिल हैं। एक मरतबा फिर कॉमेडी ड्रामे का हिस्सा बनने के हवाले से Ahsan Khan ने बताया कि मैं फ़िलहाल दोबारा किसी संजीदा ड्रामे में काम नहीं करना चाहता। मैं चाहता था कि मुझे सेट्स पर मज़ा आए। इस ड्रामे में काम करके मुझे बेहद मज़ा आ रहा है और कास्ट के साथ भी बेहतरीन तजुर्बा हासिल हो रहा है। नंबर सेवन, क़यामत। ड्रामा सीरियल क़यामत में Ahsan Khan ने बतौर राशिद एक बार फिर मनफी रोल प्ले किया है। क़यामत को सेवन्थ स्काई एंटरटेनमेंट के तहत अब्दुल्ला कादवानी ने प्रोड्यूस किया है। डायरेक्शन अली फैज़ान अंचन ने दी है, जबकि ड्रामे की कहानी सरवत नज़ीर ने तहरीर की। अहसन और अमर खान के अलावा नीलम मुनीर, हारून शाहिद और नौशीन अहमद हसन भी कास्ट का हिस्सा हैं। ड्रामा सीरियल बेलापुर की डाइन में नीलो का किरदार अदा करने वाली अमर खान जल्द बड़े पर्दे पर भी नजर आएंगी। इनकी पहली फिल्म दम मस्तम है, जिसके हिदायतकार मोहम्मद एहतशामुद्दीन हैं और कहानी खुद अमर ने ही तहरीर की है। इस ड्रामे में Ahsan Khan को आप अमर खान और नीलम मुनीर के मुकाबिल देखेंगे। ड्रामा क़यामत में Ahsan Khan की कमाल अदाकारी ने सबको ही दीवाना बना दिया है, लेकिन इस ड्रामे की कहानी में भी नीलम मुनीर को अपनी बहन की मौत के बाद Ahsan Khan की बीवी बनना पड़ा, जबकि वो इसी घर के दूसरे बेटे की पसंद और मोहब्बत होती हैं। अब वो अपने शौहर को यही कह रही है कि मैंने तुमसे अपनी बहन की बेटी की वजह से शादी की है, यानी शादी की है लेकिन दिल से कबूल नहीं करूँगी। नंबर सिक्स, बंधे एक डोर से। Ahsan Khan का ड्रामा बंधे एक डोर से लव ट्रायंगल था। अहसन इस ड्रामे में उमर नामी किरदार निभा रहा है। ये एक ख़ानदान पर मबनी कहानी है। एक आम सी फैमिली, कुछ मसाइल हैं और एक रोमानवी कहानी। कुछ बहुत संजीदा नहीं, एक मज़ेदार ड्रामा है जिसकी कहानी फ़ाइज़ इफ्तिखार ने तहरीर की है। वो एक बेहतरीन लिखारी हैं। इस ड्रामे की हिदायत अली फरजान दे रहे हैं। अहसन का कहना था कि मैं कम ड्रामों में काम करता हूँ, लेकिन चाहता हूँ कि जो ड्रामा करूँ वो अच्छा हो और मुझे मज़ा आए। मैंने काफ़ी अरसे से किसी रोमानवी ड्रामे में काम नहीं किया, इसलिए ये काफ़ी अच्छा मौका है इस ड्रामे में काम करने का। इस ड्रामे की कास्ट में हिना अल्ताफ़, समीना अहमद, सबा हमीद, सबा फैसल, नूर हसन, कवी खान, कामरान जलानी, मदीहा रज़वी और साइमा कुरैशी भी शामिल हैं। नंबर फाइव, अलिफ। अदाकार Ahsan Khan की ड्रामा सीरियल अलिफ की सोशल मीडिया पर काफ़ी चर्चे हैं और ये कहानी उमैर अहमद ने लिखी है, जबकि हसीब हसन इस ड्रामे की हिदायत दे रहे हैं। Ahsan Khan ने ड्रामे में तोहा अब्दुल अली नामी ख़त्तात का किरदार अदा किया है, जबकि कुबरा खान उनकी अहलिया एक डांसर बनी। इस ड्रामे की जहां कास्ट में हमजा अली अब्बासी, सजल अली, Ahsan Khan, कुबरा खान, पहलाज हसन, उस्मान खालिद भट्ट, सलीम मिराज और सरमद सहबाई शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी बेहद खूबसूरत है। अब तक किसी पाकिस्तानी ड्रामे में ऐसी कहानी पेश नहीं की गई। ये आपको एक ऐसी दुनिया में ले जाएगी जो हकीकी नहीं। ये ड्रामा एक बेहतरीन मिसाल है कि अल्लाह जिसे चाहे जब चाहे इज़्ज़त से नवाजता है।
नंबर फोर, मौसम। मौसम ड्रामे में हाशिर का रोल Ahsan Khan ने निभाया। कहानी के मरकज़ी किरदार मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखने वाली दो सहेलियाँ शाजिया और समन हैं, जो आपस में कज़न्स भी हैं, लेकिन इनकी दोस्ती और रिश्तेदारी आशिर से मुलाकात के बाद इम्तिहान में बदल जाती है। आशिर अमीर होने के साथ साथ पुरकशिश भी है। पहले ही मुलाकात में वो समन को दिल दे बैठता है, जबकि शाजिया, जिसकी मंगनी पहले ही फैसल नाम के एक लड़के से हो चुकी है, आशिर को पसंद करने लगती है और उससे मेल जोल बढ़ा लेती है। लेकिन उसे उस वक्त शदीद मायूसी होती है जब बाशिर शाजिया के सामने समन के लिए अपने जज्बात का इजहार करता है। कहानी उस वक्त एक नया मोड़ ले लेती है जब शाजिया फैसल से शादी करने से इनकार कर देती है और समन को उससे ज़बरदस्ती शादी करने के लिए मजबूर किया जाता है। नंबर थ्री, साया दीवार भी नहीं। ड्रामा साया दीवार भी नहीं में Ahsan Khan ने हैदर शाह का रोल प्ले किया है। ड्रामा मुआशरती मसाइल और रिश्तों की उलझी डोर से गुंधी कहानी है। ड्रामे का मरकज़ी किरदार एक लड़की शहला है। शहला सैयद साहब को सरेराह मिलती है और वो इसे बहुत प्यार से पालते हैं, पर हालात उस वक्त अजीब मोड़ लेते हैं जब उनका बेटा उसी शहला से शादी करना चाहता है। सैयद साहब जल्दी से शहला की शादी अपने हम पला घराने के मंसूर से कर देते हैं, जो उसे लेकर बैरून मुल्क चला जाता है। मंसूर एक मॉडल के पीछे मोहब्बत में गिरफ्तार होकर शहला को छोड़ देता है। वो बच्चे मंसूर के पास छोड़कर एक ईसाई दोस्त से दूसरी शादी कर लेती है, जिससे उसका बेटा विलियम पैदा होता है। अदाकारों में शामिल हैं Ahsan Khan, नवीन वकार, इमाद अरफानी, नूर खान, हिना अल्ताफ़, जमाल शाह, इरफान खोसट और साइमा खान। नंबर टू, उडारी। इस ड्रामे की कहानी बच्चों के जिनसी इस्तेहसाल पर मुबनी है, जिसमें एक ऐसे शख्स इम्तियाज़ को दिखाया गया है जिसकी अपनी यतीम भांजी मीरा यानी उर्वा हुसैन और नौजवान सौतेली बेटी ज़ेबो को लेकर नीयत ख़राब है। इम्तियाज़ की जानिब से मीरा को बहला फुसला कर नाजायज़ ताल्लुकात कायम करने की कोशिश की जाती है और वह इसकी शैतानी हरकत से बमुश्किल बचने में कामयाब होती है, जिसके बाद इम्तियाज़ का अगला हदफ ज़ेबो को दिखाया गया है, जो अपने सौतेले बाप के हाथों जिनसी ज़्यादती का शिकार होती है और उसे इंसाफ दिलाने के लिए उसकी माँ कई तरह से जदोजहद करती है। लेकिन उसके साथ ही ये हिम्मत और बहादुरी की कहानी है जो ख़वातीन को सिखाती है कि किस तरह अपनी हिफाजत करनी है, अपनी आखिरी सांस तक कैसे लड़ना है और नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ आवाज़ कैसे उठानी है। ये ड्रामा उम्मीद की एक मुकम्मल किरण साबित हुआ और बच्चों के साथ बदसलूकी के हसास मसले को इतनी महारत से उजागर करने के लिए इसे गैर मामूली कामयाबी के तौर पर सराहा गया। सीनियर आर्टिस्ट बुशरा अंसारी, गुलकार और अदाकार फरहान सईद और उर्वा हुसैन वगैरह जैसे नामवर अदाकार इस ड्रामे की कास्ट में शामिल थे। नंबर वन, मेरे हमनशीं। मेरे हमनशीं ड्रामे में Ahsan Khan ने खुजिस्ता के मंगेतर का रोल प्ले किया। ड्रामे में दिखाया गया कि गांव के मर्द इस खौफ से भी औरत को शहर नहीं पड़ने देते कि वह वापस नहीं आएगी। कहीं कहीं बात सच्ची है, लेकिन घर के मर्द इसे मोहब्बत और एतमाद से बांध लें तो औरत के कदम कभी नहीं डगमगाते। वो सात समुंदर पार से भी अपनों के पास वापस आ जाती है, जैसा लाला और दाजी ने खजिस्ता को एतमाद, मोहब्बत और इज्जत से बांध रखा है।
खजिस्ता के तायाजाद भाई लाला उसका साथ देते हैं। वो शहर पढ़ने तो चली जाती है। लड़कियों की पढ़ाई की बुनियाद पे उसके ताया ने इलेक्शन जीतना होता है, अपने इलाके में कॉलेज बनवाना होता है। लिहाजा अब उसका भी ये ख्याल है कि वो अपनी ही यतीम और लाडली भतीजी की ख्वाहिश पूरी कैसे ना करे। कुछ हालात और वाक़यात भी खजिस्ता का साथ दे रहे होते हैं। वो जो कहते हैं कि नसीब अच्छे हों तो घन लगे दानों से भी गंदम निकल आती है, बंद राहें भी रास्ता बना देती है। Ahsan Khan ऐसा मंगेतर है जो इस लड़की की मुखालफत कर रहा है क्योंकि उसे डर है कि कहीं वो उसे छोड़कर ना चली जाए। वो पढ़ा लिखा नहीं है, इसीलिए ऐसी हरकतें कर रहा है। कभी तोड़ फोड़ कर रहा है, कभी गाड़ी के टायर की हवा निकाल देता है ताकि वो इम्तिहान देने जा ही ना सके। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन जो कि Ahsan Khan के ड्रामास पर मुबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।